ब्रेक के बाद एक बार फिर आपका स्वागत है। Kahani Kursi Ki देख रहे हैं आप। बात प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की। तीसरी बार सत्ता की कमान संभालने के बाद प्रधानमंत्री मोदी विकसित भारत के विजन को पूरा करने में जुट गए हैं और पिछले कुछ दिनों में मोदी के सार्वजनिक कार्यक्रम बहुत कम हुए हैं। वो विदेश दौरे पर भी थे, लेकिन आज प्रधानमंत्री मोदी के लिए ये दिन बहुत खास होने जा रहा है और केवल पीएम मोदी के लिए नहीं बल्कि बीजेपी के कार्यकर्ताओं के लिए दिन बहुत खास होने जा रहा है। आज वो बीजेपी दफ्तर जाने वाले हैं। कार्यकर्ताओं के अलावा बीजेपी दफ्तर के कर्मचारियों से मुलाकात करेंगे, उनका हालचाल जानेंगे और उनका हौसला बढ़ाएँगे। कई राज्यों में चुनावी तैयारियों के बीच मोदी के बीजेपी दफ्तर जाने के क्या मायने हैं, हमें इसे समझने की जरूरत है। जब हम बार-बार मुद्दों की बात करते हैं, अवधेश जी, हम ये चर्चा करते हैं कि कार्यकर्ताओं के अंदर एक निराशा थी, कई हलकों में ऐसा था कि नीरस भी हो गए थे कार्यकर्ता। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से ज्यादा बेहतर बीजेपी का कार्यकर्ता और कौन कहा जाएगा जो विदेश दौरे से लौटते हैं, काम पर जुट जाते हैं और अब कार्यकर्ताओं के लिए समय निकाल रहे हैं।
देखिए, नरेंद्र मोदी जी अद्भुत प्रतिभा की धनी है, सामान्य कार्यकर्ता से उठे हैं, कार्यकर्ताओं के संकट को जानते हैं, समस्याओं को। आज की जो भारतीय जनता पार्टी में है वो नरेंद्र मोदी जी ने, अमित शाह जी ने किसी एमपी को, एमएलए को, पार्टी के पदाधिकारियों को नहीं कहा था कि आप कार्यकर्ता के लिए अपना दरवाजा खुल के मत रखिए, दोनों स्तर पर देखना होगा। तो जाहिर है आज अगर वो जा रहे हैं तो उन्होंने समझ लिया है कि सबसे पहले हमको अपनी पार्टी को संभालना है, पार्टी के स्ट्रक्चर को, और पार्टी के स्ट्रक्चर में कर्मचारी मुख्य भूमिका निभाते हैं, क्योंकि कोई कार्यकर्ता, इसको जो लोगों का अनुभव है, कोई कार्यकर्ता या बाहर का नेता अगर कार्यालय में जाना चाहता है तो उसका पहले सामना किससे होता है? वो अंदर जाने देगा तो वो जाएगा, नेता से वो मिलने देगा, बाहर का आदमी तो मिलेगा। और भारतीय जनता पार्टी में असंतोष का एक बहुत बड़ा कारण है कि जो भी केंद्रीय कार्यालय है, राज्यों के कार्यालय है, उनमें नेताओं से मिलने में भी कार्यकर्ताओं को समस्या होती है, भयानक समस्या है। और जो लोग लौट के जाते हैं वो विद्रोही बनते हैं। उस बिल्कुल ऑफिस को, अरे यही कह रहे हैं कि लोग कह रहे हैं कि संगठन और सरकार, सरकार सत्ता होती है, एक संगठन भी सत्ता होती है।
ऑफिस ऑफिस बहुत खेला जाता है।
क्या भारतीय जनता पार्टी इस समय ऐसी स्थिति में है कि भारतीय जनता पार्टी की जो सेंट्रल लीडरशिप है, यहां तक कि बहुत सारे एग्जीक्यूटिव के मेंबर्स हैं, बहुत प्रवक्ता हैं, जिनसे कार्यकर्ताओं को मिलने में दिक्कत हुई है। मोदी जी जब उपलब्ध थे, विजय त्रिवेदी जी को पता है, जब दिल्ली में रहते थे तो कहीं बाहर हैं तो हैं, लेकिन नौ नंबर में आप चले जाइए या उधर है तो आराम से आप बैठ के उनसे बात कर लीजिए, गोविंदाचार्य से बात कर लीजिए, जेपी माथुर से, वो एक समय ही होता था वैसा। तो मैं, मेरा तो आग्रह होगा उनसे कि जैसे उन्होंने पहले बना के रखा था, आज अगर जा रहे हैं तो वहां के लोगों को ये दें, ये कार्यालय जरूर आप बैठे हैं, लेकिन ये कार्यालय देश के सभी कार्यकर्ताओं का, कार्यकर्ता केवल भाजपा का नहीं, जो हमारे समर्थक हैं, संगठन परिवार के लोग हैं, वो जब यहां आते हैं तो उनका काम हो या नहीं हो, लेकिन उनको लगना चाहिए भावनात्मक रूप से कि वो अपने कार्यालय में आए हैं। ये बिल्कुल खत्म हो गया हुआ है वहां, और अब सब लोग अपना अपना दरवाजे जो है में बैठते हैं, उसमें एक व्यापक परिवर्तन की जरूरत है। और भाजपा में जो इंटरनल रिफॉर्म की मैं बात बात कर रहा हूं कि विचार और व्यक्तित्व के स्तर पर, उसकी अगर कार्यालय से शुरुआत हो जाए तो बहुत बड़ी समस्या नहीं।
जी।
कम से कम एक कार्यकर्ता अगर आता है अपना संतोष स्थानीय नेता उपाध्यक्ष को महासचिव को बोल देता है ना, सुन लेते हैं तो उसका गुस्सा निकल जाता है।
जी।
वो भी इस समय बीजेपी में लगभग संभव नहीं रहा है। तो यह बहुत अच्छा उनका कार्यक्रम है, भारतीय जनता पार्टी की दृष्टि से है। अब वो देखना होगा क्या मैसेज देते हैं, लेकिन एक शुरुआत है कि पार्टी में में बदलाव हम कैसे करें, लोगों के अंदर जो गुस्सा है या उदासीनता है वो, वो उस सबको हम कैसे
जो
ये ये बात ठीक है, लेकिन समीर जी, क्या जो काम प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कर सकते हैं, देश के सबसे बड़े संवैधानिक पद पर बैठा हुआ व्यक्ति कर सकता है, क्या पार्टी के बाकी नेता नहीं कर पाते हैं या नहीं करना चाहते हैं या नहीं कर रहे हैं?
दूर करें।
देखिए
कार्यकर्ताओं के बीच में उदासीनता क्यों है फिर?
देखिए नरेंद्र मोदी का व्यक्तित्व अलग है, वो संगठन के आदमी मूलतः रहे, संगठन से सरकार में आए, मुख्यमंत्री बने और उसके बाद देश के प्रधानमंत्री बने। संगठन में लंबे समय तक उन्होंने काम किया। और देखिए मैं उनका एक किस्सा याद दिलाता हूँ, जब गुजरात के मुख्यमंत्री बने तो मुख्यमंत्री के बाद पहले मुख्यमंत्री बने भारतीय जनता पार्टी के, जो हर महीने उन्होंने एक दिन फिक्स कर लिया था कि मैं कमलम, जो भारतीय जनता पार्टी का गुजरात का कार्यालय, बोले वहां जाऊंगा।
जी।
और वो बाकायदा जाते थे मुख्यमंत्री बनने के बाद और वहां कार्यकर्ताओं से मिलते थे, और जो लोग उनसे मुख्यमंत्री के रूप में मिलने नहीं आ पाते थे वो वहां उन्हें बुलवाते थे और वहां उनकी समस्याएं सुनते थे। तो वह प्रधानमंत्री मोदी ने एक परिपाटी शुरू की थी, लेकिन जब गुजरात के मुख्यमंत्री ने शुरू की तो क्या भारतीय जनता पार्टी के और भी राज्यों के मुख्यमंत्री थे, उन्होंने परिपाटी शुरू की क्या कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अगर अपने कार्यालय में जा रहे हैं महीने में एक दिन और वहां कार्यकर्ताओं से मिल रहे हैं, बाकी मुख्यमंत्री तो नहीं गए। हालांकि सीख सकते थे।
लेकिन शिवराज सिंह चौहान का भी जो काम करने का तरीका था वो इस तरीके का ही रहा है, कार्यकर्ताओं के
नहीं, शिवराज सिंह चौहान नहीं रहा है, लेकिन
ए, ए, एक
लिए इजीली
शिवराज सिंह चौहान
लाइन मुझे मीनाक्षी,
एक्सेसिबल।
का संगठन का रहा है, इसमें कोई दो राय नहीं।
एक लाइन केवल बोलना है, एक लाइन।
लेकिन प्रधानमंत्री मोदी का जो रहा है वो हमेशा संगठन फोकस रहा है। वो मुख्यमंत्री रहते भी संगठन को उतना ध्यान देते थे, क्योंकि मुख्यमंत्री के रूप में नरेंद्र मोदी को बात पता थी और प्रधानमंत्री बनने के बाद भी उन्हें इस बात का मालूम है कि संगठन होगा तो सरकार रहेगी, अगर संगठन नहीं रहेगा तो सत्ता नहीं आने वाली है। अगर सत्ता में बने रहना है तो संगठन सर्वोपरि मान के चलना पड़ेगा, संगठन को मजबूत करना पड़ेगा, कार्यकर्ताओं को जोड़कर रखना पड़ेगा और कार्यकर्ताओं का उत्साहित रखना पड़ेगा, तभी सरकार वापसी आएगी। और जब प्रधानमंत्री मोदी का गुण रहा है हमेशा से, चाहे वो संगठन में रहे चाहे सरकार में रहे, और प्रधानमंत्री बनने के बाद भी वो मूलतः संगठन के व्यक्ति रहे, तो जो जिसने जिंदगी में अपना एक बड़ा हिस्सा जीवन का संगठन की सेवा में बिताया होगा, उससे संगठन की आदत नहीं छूटती है।
जी।
सरकार में रहने के बाद भी सत्ता उनके ऊपर हावी नहीं हुई है, वो अभी भी अपने आप को कार्यकर्ता मानते हैं, वो अभी भी अपने आप को प्रधान सेवक मानते हैं और बार बार ये कहते रहते हैं कि भाई मोदी और मंदिर आपको नहीं जिताएगा, जनता के बीच आप जाइए। सांसदों को तो हर बार कहते हैं कि जनता के बीच जाओ, संपर्क करो, कार्यकर्ताओं से मिले, वही आपकी टीम है, वही आपको जिताएंगे। तो मुझे लग रहा है कि बाकी नेताओं को भी ये सीखना चाहिए।
तो कार्यकर्ता जनता से संपर्क करे, उसके लिए कार्यकर्ता का अपने नेता से संपर्क भी तो जरूरी है।
एक लाइन बोलूंगा, एक लाइन। बीजेपी ऑफिस में पिछले तीन चार सालों में एक उदाहरण देता हूं कैसे काम होता। अब आप जाएंगे तो आपको बहुत सारे पुराने कर्मचारी नहीं मिलेंगे, आप, आप पहचानते। जो कार्यकर्ता बन के आया, कम पैसे पर वहां काम किया, एक दिन में उसको दो, उसके पास कार्ड दिया हुआ है, साठ साल पूरा हो गया तो कार्यालय में कहा जाता है कि आप कल से नहीं आइए, वो सड़क पर आ जा रहा है, वो जाएगा कहां? इस प्रकार से जो हुआ है तो मोदी जी जा रहे हैं तो थोड़ा इस सब के बारे में मुझे लगता है कि अगर उनको जानकारी मिलेगी, एक एक्शन, एक्शन इस सब पर लेना चाहिए।
हम्म, हम हम कार्यशैली की बात करें, जो जिस तरीके से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कार्यकर्ताओं के लिए एक्सेसिबल अपने आप को बनाकर रखे हुए हैं इतने बड़े पद पर होने के बाद भी, और किन नेताओं के अंदर ये क्वालिटी आप देखते हैं विजय जी?
बहुत सारे नेता हैं उसमें जिनमें आपने शिवराज जी का जिक्र किया, राजनाथ जी ऐसे लोगों में से हैं, नितिन जी ऐसे लोग हैं जो रात को 10 से 12 बजे तक मिलते हैं। राजनाथ जी के घर पर आप जाएंगे तो 100-200 लोग वहाँ पर रहते ही हैं। और एक बार हुआ कि कालिदास मार्ग लखनऊ में है, तो वहाँ पर पहले वो बंद नहीं हुआ करता था, बाद में सिक्योरिटी रीजन से बंद कर दिया गया। तो एक दिन राजनाथ जी के साथ मैं वहाँ पर मुलाकात कर रहा था, तो वो दुखी थे कि अब वहाँ पर लोगों का आना जाना रुक गया सिक्योरिटी की वजह से। जो बात हो रही है ना नरेंद्र मोदी जी की, आप सोचिए कि अवधेश जी ने जो बात की है ना वो 100% ठीक है। यदि आज प्रधानमंत्री जी वहां जा रहे हैं और ये बदलाव हो जाए तो मुझे लगता है पार्टी एक दूसरे स्तर पर पहुंच जाएगी। 11 अशोका रोड से 6 दीनदयाल उपाध्याय मार्ग तक आने में पूरी पार्टी बदल गई। और मैं इतनी जगह जाता हूँ, ज़्यादातर लोग कहते हैं अरे सर अब तो हमारी पार्टी पुरानी वाली पार्टी ही नहीं रही है, पुराने नेता नहीं रहे, वो एरोगेंस। आज दीनदयाल उपाध्याय मार्ग पर जाएंगे आप तो वहाँ कार्यकर्ता जा ही नहीं सकता। वहाँ पर एक सिस्टम है सरकारी दफ्तर जैसा, मीनाक्षी से मिलने तो यहाँ फिर भी आ सकते होंगे, वहाँ नहीं जा सकते। वहाँ आपको बताना पड़ेगा कि आपका किस पदाधिकारी के साथ अपॉइंटमेंट है, और वो पदाधिकारी की मेहरबानी हो जाए, वो बैठा भी हो तब भी वहाँ से हो जाएगा कि वो नहीं है।
मिलना
ऐसा बहुत बार होता है। मैंने अपनी ये किताब में इस बात का जिक्र किया कि बीजेपी का जो नया दफ्तर है वो 6 दीनदयाल उपाध्याय मार्ग पर है, दीनदयाल उपाध्याय मार्ग पर है, और कार्यालय के अंदर दीनदयाल जी की मूर्ति लगी हुई है। लेकिन हकीकत यह है कि दीनदयाल जी अगर आ जाए बीजेपी ऑफिस तो उनको एंट्री वहां नहीं मिलेगी। इस स्थिति में है। पहले अशोका रोड में था तो सब खुला ही था, सब लोग मिल रहे हैं, जुल रहे हैं। और प्रधानमंत्री जी की क्या बात करें, प्रधानमंत्री जी तो 100 बार बोला कि भैया एमपी मंत्री रात बिताएं, कार्यकर्ताओं से मिले, ये बात बार बार वो करते रहे, लेकिन उसको कोई नहीं सुन रहा।
जी जी जी।
और इसीलिए आप देख लेना, राजनाथ जी, शिवराज जी, नितिन जी, प्रधानमंत्री, या जो भी लोग कार्यकर्ताओं से मिलते रहे हैं, उनकी एक अलग इमेज है, वो अलग तरीके के नेता यहाँ पर दिखाए।
नहीं तो योगी आदित्यनाथ भी तो इस तरीके के नेता हैं जो कार्यकर, कार्यकर्ताओं से मुलाकात करते हैं।
योगी भी करते, योगी के यहाँ पर दिन भर वो गोरखपुर रहते हैं तो लगातार,
एक एक रिएक्शन इसमें संगीत जी आपका लेकर फिर मैं एक और खबर पे जा रही हूँ।
और केशव जी भी करते हैं, केशव जी भी करते हैं।
जी
देखिए, हम जब 2003 और 2004 की बात करते हैं भारतीय जनता पार्टी कार्यालय की और आज की करते हैं तो बड़े परिवर्तन तो बहुत बड़ा आया है। उस समय हम लोग किसी भी जनरल सेक्रेटरी के या उपाध्यक्ष माथुर जी थे या अन्य जो थे बड़े बड़े अधिकारी थे, उस समय हम लोग सीधे उनके कमरे तक पहुंच जाया करते थे। कोई मेटल डिटेक्टर वगैरह ऐसी चीज़ें नहीं, बहुत ज़्यादा नहीं थी।
कार्य नहीं, आप वो बाहर आ जाए तो उनसे बात कर सकते हैं
देखिए, सिक्योरिटी का अपना एक कंसर्न होता है।
लेकिन आज आज खतरे भी बहुत बढ़ गए हैं, ये भी ध्यान रखिएगा कि आज खतरे बढ़ गए हैं। भारतीय जनता पार्टी एक बहुत बड़ा ये है, तो वो सब चीज़ें भी सही है, लेकिन ये बात भी सही है, इसमें भी कोई दो राय नहीं है कि जो कार्यकर्ताओं के साथ जो संपर्क है, जिसका अवधेश जी ने जिक्र किया और ये भी किया, आप उससे बात कर लेते हैं तो उसको लगता है कि ये मेरा अपना है।
आज,
और ये बड़ा ऑर्गेनाइजेशन थियरी में हम लोग ये पढ़ाते भी हैं। एक एक्सपेरिमेंट किया गया, उसमें से एक चपरासी से पूछा गया कि अरे भाई ये मैनेजर के बारे में बताओ, ये आ, काम ठीक करता है या नहीं करता, ये संगठन में क्या क्या कमियां हैं। तो उसने कहा ये है, ये है, ये है, ये है। दो महीना बाद फिर उससे पूछा गया बदलाव हुआ है, तो कहा अरे बहुत बड़ा परिवर्तन आ गया है। वो कहता है कि कुछ भी परिवर्तन नहीं हुआ था, लेकिन उसके मन में क्यों आया?
क्योंकि उसकी
हमसे मैनेजमेंट ने पूछा, मैं मुझको इतना तवज्जो दिया गया। तो ये जो भावना है ये बहुत महत्वपूर्ण है। देखिए एक उत्तर प्रदेश को उत्तर प्रदेश को लेकर एक जिक्र कर,
देखिए क्या होता है ना सर, परसेप्शन की बात है कि अगर आप किसी का कोई काम करवा पाए या ना करवा पाए, लेकिन अगर आप मुलाकात करके ये कहते हैं कि हाँ हम देखेंगे, तो उतने में ही बहुत बड़ी बात हो जाती है।
उत्तर प्रदेश, मैं ऐसे कई कई मंत्रियों को मैं जानता हूं जो तमा, तमाम तुरंत कहते हैं उनको फोन लगाइए, उनको फोन लगा दीजिए, उनको फोन लगा दीजिए, बेशक काम नहीं हो लेकिन कार्यकर्ता वहां से खुश होकर के जाता है।
उसके सामने
योगी आदित्यनाथ जी की कार्यशैली को लेकर के जो एक सबसे बड़ी बात है वो एक इस इसमें कोई दो राय नहीं है कि अद्भुत प्रशासक हैं, अद्भुत प्रशासक हैं। एक गुंडा राज को मैं फिर ये दोहरा करके कह रहा हूं, अखिलेश यादव और समाजवादी के गुंडे राज को खत्म करने में उनकी बहुत बड़ी भूमिका है। यदि उत्तर प्रदेश आज इतना शांत है रिलेटिवली तो उसमें सबसे बड़ी भूमिका जो है वो उनकी है। लेकिन ये जो कार्यकर्ताओं के साथ दूरियां हैं या कोई मिलने के लिए यदि अपॉइंटमेंट है तो होता क्या है कि नेता के आसपास जो चौकड़ी, चंडाल चौकड़ी जो बैठती है ना, वो नेताओं को काटती है।
वो वो महत्वपूर्ण,
नेता नहीं काटता है अपने आप को। नेताओं को हमेशा अच्छा लगता है मिलना, वो कभी मना नहीं करेगा, लेकिन उसके जो चौकड़ी है, चंडाल चौकड़ी जो बैठा हुआ है, वो आपको नहीं मिलना। उनको डर लगता है कि अरे समीर जी आ जाएंगे तो पता नहीं मेरा पत्ता साफ नहीं है, अरे इनको विजय जी आ जाएंगे, संगीत जी आ जाएंगे तो पता नहीं मेरा कहाँ पत्ता काटना जाए, ये डायरेक्ट इनसे संपर्क में आ जाएंगे तो मेरा इंपॉर्टेंस ही खत्म हो जाएगा।
क्या मेरी क्या बात हो जाएगी।
ये जो ये जो तमीज, ये जो शैली, कार्यशैली डेवलप हो गई है।
जी।
अब आप ये सोचिए कि उत्तर प्रदेश के मंत्री यदि मुख्यमंत्री से नहीं मिल रहे हैं तो कोई जरूरी नहीं है कि योगी जी ने उनको मना किया होगा, लेकिन वहां जो बैठे हुए जो ब्यूरोक्रेसी है, होता क्या है कि सत्ता में ब्यूरोक्रेसी इतनी ताकतवर हो
वही टाइम नहीं दे,
अब देखिए, ये ये काम भी तो नेता की जिम्मेदारी है,
जाती है, वो नेताओं को काट देती है, अपने लोगों से काट देती है।
ये भी तो जिम्मेदारी,
ये ये काम भी नेता की जिम्मेदारी है, उसे किसे अपने पास रखना है और किसे रास्ता बाहर का दिखाना है। और सबसे बड़ी बात जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की कार्यशैली में है, वो ये जानते हैं कि उन्हें कार्यकर्ताओं से खुद निजी संवाद कैसे स्थापित करना है, और इसी की कड़ी में आज वो कार्यकर्ताओं से बातचीत करने जा रहे हैं।
आप ये एक सोचिए ना कि भारतीय जनता पार्टी का, भारतीय जनता पार्टी के किसी लेफ्टिस्ट के यहां कोई दुर्घटना होती है, उसका शोक संदेश चला जाता है, लेकिन अपना
जी।
खैर
पत्रकार, अपनी पार्टी के अपने जुड़े हुए पत्रकारों तक शोक संदेश नहीं होता है, उसको फ्रस्ट्रेशन नहीं होगा क्या?
हम्म हम्म हम्म।
कोविड के समय भी ऐसा हुआ, सब जगह हुआ ऐसा।
ऐसा हुआ,
नहीं ना,
अच्छा, मैं मैं सर मुझे अगले विषय पर जाना होगा।
तो उसको लगता है कि अरे ये तो सत्ता के बावजूद भी उन्हीं को लगता है कि वही उनके लिए रेफरेंस पॉइंट बन जाते हैं।
अभी हमने जिन नेता की बात की उनमें से एक नेता का नाम आया शिवराज सिंह चौहान। अब जब हम शिवराज सिंह चौहान की बात करते हैं, जिन्हों जो मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री रहे और लंबे समय तक रहे, विधानसभा चुनाव के बाद जब उन्हें सीएम नहीं बनाया गया था तो बहुत सारे सवाल उठे थे कि शिवराज सिंह को किनारे कर दिया गया है, अब शायद उनकी उतनी वैल्यू, उतनी पावर नहीं रही है, लेकिन सीएम ना बनना उनके लिए फायदेमंद साबित हुआ है। ये हम क्यों कह रहे हैं उसे समझिए। केंद्र में शिवराज सिंह चौहान का कद बढ़ रहा है। शिवराज सिंह चौहान चुनावी राज्यों के दौरे कर रहे हैं, मिनिस्टर वो हैं, वो अलग की बात है, लेकिन चुनावी राज्यों में वो दौरे कर रहे हैं। शिवराज अभी तक राजस्थान से लेकर झारखंड के दौरे पर जा चुके हैं और अब उन्हें बिहार भेजा जा रहा है, जहां वो कार्यकर्ताओं से संवाद करने वाले हैं। और यही रोल हरियाणा के पूर्व सीएम मनोहर लाल खट्टर को दिया गया है, वो भी चुनावी राज्यों में एक्टिव दिखाई दे रहे हैं। कल खट्टर बंगाल बीजेपी कार्य समिति की बैठक में शामिल हुए और उन्होंने किस तरह कांग्रेस पर अटैक किया वो आपको सुनाते हैं और फिर इस पर चर्चा करेंगे।
पहला चुनाव है कि विपक्ष के लोग भी खुश हैं। पहला चुनाव है, सत्ता पक्ष भी खुश, विपक्ष भी खुश। अभी विपक्ष के खुश होने का उनकी एक जो गलतफहमी है, जो उनको भ्रम है, वो क्या भ्रम है उसका भी विश्लेषण करना चाहिए। ना तो 2014 में उनके पास मान्यता प्राप्त विपक्ष की सीटें थी, ना 2019 में मान्यता प्राप्त करने की सीटें थी। खुशी का बात उनके लिए हो सकता है कि इस बार मान्यता प्राप्त विपक्ष वो निन्यानवे सीटें ले गए हैं, इसलिए वो खुश हो रहे हैं। ये है खुशी का कारण। और हम कहते हैं लगातार अब नेता प्रतिपक्ष बनते भी रहो और खुश होते रहो तो हमें कोई फर्क नहीं पड़ता, जहां हो वहीं हो।
तो ये जो निन्यानवे का चक्कर है ये उनको तंग किए हुए, सताए हुए है और वो सोचते हैं हम निन्यानवे ले गए तो शायद सत्ता ही प्राप्त कर गए। हिंदी का एक शब्द है मृग मरीचिका। मृग मरीचिका का अर्थ ये होता है कि एक हिरण राजस्थान में अगर दौड़ता है, दूर तक रेत होती है, प्यासा होता है, इसको प्यास लगी होती है मृग हिरण को, तो दूर रेत में ऐसा लगता है कि पांच सात किलोमीटर के आगे पानी है, रेत चमक रहा होता है, पानी होता नहीं है, उसको लगता है पानी, वो दौड़ता है, वहां पहुंचता है, देखता पानी है नहीं, फिर वो प्यासा ही प्यासा रह जाता है। तो इनको भी मृग मरीचिका की बीमारी हो गई है, इनको लगता है निन्यानवे सीट लेकर के शायद हम सत्ता में आ गए हैं।
शिवराज सिंह चौहान पर पहले हम बात कर लेते हैं। विजय जी, शिवराज सिंह चौहान एक वो नेता जिनके बारे में कहा गया कि देखिए अब तो इन्हें इनके राज्य से बाहर का रास्ता दिखाया गया है, ये कहीं ऐसा तो नहीं कि इनकी ताकत को क्षीण करने के एक तैयारी है। लेकिन हम ये देख रहे हैं कि जो ओपनिंग ऑर्डर के बैट्समैन है ना, अमित शाह, jp nadda, जहाँ जहाँ संकट है, जहाँ जहाँ चुनाव है, जहाँ जहाँ वो जाते हैं, वहां पर अब शिवराज सिंह चौहान आगे दिखाई दे रहे हैं, खट्टर आगे दिखाई दे रहे हैं।
उसमें मुझे लगता है शिवराज जी की ज़रूरत इस समय सबसे ज़्यादा है। और शिवराज जी ने जो परफॉर्म किया, जिस तरह से मध्य प्रदेश के चुनावों में मुख्यमंत्री के वो दावेदार के तौर पे भी पेश नहीं किया गया, उसके बाद भी मध्य प्रदेश जीता है। और छत्तीसगढ़ जैसी ये क्या कहते हैं उनके कमलनाथ जी की जो सीट थी उसको छिंदवाड़ा सीट को भी उन्होंने जिता दिया लोकसभा में, तो वो एक बड़ा काम उन्होंने किया।
छिंदवाड़ा,
और जब वहां पर मध्य प्रदेश में विधानसभा में बहुमत मिल गया और उसके बाद भी नहीं बनाया गया, तो वो कोई बैठ नहीं गए कहीं पर कोप भवन में जाकर, उसके बाद भी वो लगातार लगे रहे हैं। और उसका वो एक बात समझते हैं कि इस संगठन में हर नेता को जब अलग वक्त पर अलग अलग जिम्मेदारी दी जाती है, जब ये बात समझ रहे हैं और उनका सबसे ज़्यादा कनेक्ट है।
जैसा राजस्थान में हुआ।
अभी हम जब पहले कार्यकर्ताओं की चर्चा कर रहे थे तो मैं समझता हूँ कि शिवराज जी से ज़्यादा कनेक्ट वाले लोग इस समय की पीढ़ी में नहीं हैं और वो कार्यकर्ताओं के साथ जा रहे हैं। यदि ये जो हार की भी अभी दुविधा और तकलीफ है पार्टी को, कार्यकर्ताओं के साथ वो मिलेंगे, कार्यकर्ताओं का सम्मेलन वो करेंगे, तो पार्टी में एक नया जोश आएगा और ये जिम्मेदारी उन्हें मिली है, तो उनके लिए भी एक बेहतर बात है कि वो एक मजबूत नेता के तौर पर खड़े हो पाएंगे। और ये समझना कि किसी नेता को मजबूत करना मेरे लिए चुनौती है, ये बात जब छोड़ देते हैं आप तो बेहतर होता है, बेहतर टीम, मजबूत टीम होती है। शिवराज जी का फायदा मुझे लगता है बहुत बड़ा होगा पार्टी को जब कार्यकर्ताओं के साथ करेंगे। खट्टर साहब के बारे में मैं दोनों को कंट्रास्ट तरीके से देखता हूँ।
अब बता ही दीजिए फिर कंट्रास्ट।
नहीं, मतलब खट्टर साहब की तो परेशानी अभी जब उनको हटाया गया तब भी नाराजगी वही थी उनकी, कोई सरकार को लेकर बहुत परेशानी नहीं थी, कार्यकर्ताओं से उनका कनेक्ट नहीं है, ऐसा आरोप बार बार लगता रहा।
अच्छा,
और उस वजह से अब वो बड़े नेता हैं, इसमें तो कोई बात नहीं है, संगठन के लोग हैं, वो कैसे मैसेज दे रहे हैं, कैसे कनेक्ट कर रहे हैं, ये पार्टी ने सोचा होगा। लेकिन शिवराज जी और खट्टर साहब को मैं एक तराजू पे नहीं रख सकता।
राजनीतिक पृष्ठभूमि भी दोनों की अलग अलग है।
देखिए, अगर शिवराज सिंह चौहान को आप देखेंगे तो शिवराज सिंह चौहान इस समय अगर भारतीय जनता पार्टी के आप लीडर्स को देखेंगे तो सीनियर मोस्ट लीडर्स में आते हैं। मुख्यमंत्री बनने के पहले चार बार वो सांसद रह चुके थे, अठारह साल वो मुख्यमंत्री रहे। संगठन का उनके पास एक लंबा अनुभव रहा था। अटल जी आडवाणी जी के बहुत हम्बल है, अटल जी आडवाणी के संग उन्होंने काम किया।
बहुत हम्बल भी हैं।
और जिस समय मध्य प्रदेश में दिग्विजय सिंह की सरकार रही, महासचिव रहे, वो मध्य प्रदेश के प्रदेश अध्यक्ष रहे, युवा मोर्चा के अध्यक्ष रहे, और जब सब दिग्विजय सिंह की सरकार गई, उसके बाद जब उमा भारती मुख्यमंत्री बनी, उमा भारती का विवाद हुआ, उसके बाद बाबूलाल गौर मुख्यमंत्री बने, उस समय लग रहा था कि मध्य प्रदेश में जो सरकार आई है चली जाएगी क्योंकि कोई स्थायी नेतृत्व तो मिल नहीं रहा है।
युवा मोर्चा, युवा मोर्चा में वो बड़े बने।
उस समय शिवराज सिंह चौहान को मुख्यमंत्री बनाकर भेजा गया और शिवराज सिंह चौहान ने जिस तरीके से मध्य प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी को एक स्थायित्व प्रदान किया, मुझे लगता है वो अद्भुत है। narendra modi ने गुजरात में किया, शिवराज सिंह चौहान ने मध्य प्रदेश के अंदर एक संगठन को मजबूती दी, सरकार बेहतर तरीके से चलाई। लेकिन मुझे लगता है उसके बाद भी जो इतना अच्छा कार्यकाल रहा, उस व्यक्ति को पार्लियामेंट्री बोर्ड से बाहर कर देना, अभी शिवराज सिंह चौहान को एक साल पहले पार्लियामेंट्री बोर्ड से हटा दिया गया, मुझे लग रहा है ये ठीक नहीं था। जब भारतीय जनता पार्टी के सर्वोच्च नीति निर्णय संस्था में अगर शिवराज सिंह चौहान, नितिन गडकरी जैसे लोग रहते तो उसकी और ताकत बनी रहती है। गडकरी साहब भी अब बाहर हो गए, अब वहां से शिवराज सिंह चौहान भी चले गए। और पार्लियामेंट्री बोर्ड में मुझे लगता है बड़े नेताओं को रखना चाहिए थे। आप सत्यनारायण जाटिया को पार्लियामेंट्री बोर्ड में रख देते हैं, आप लालपुरिया जैसे नेता को पार्लियामेंट्री बोर्ड में रखते हैं, आप वहां पर सुधा यादव और जैसे नेता को वहां रखते हैं। तो जो इतने सीनियर लीडर है, जिनका लंबा समय तक भारतीय जनता पार्टी के संगठन में और सरकार में भूमिका रही है, जो जनता से जुड़े रहे, मुझे लग रहा है उन लोगों को पार्लियामेंट्री बोर्ड में रखना चाहिए, यह पार्टी को देखना चाहिए था। हालांकि शिवराज सिंह चौहान रहते पार्लियामेंट्री बोर्ड में तो ज़्यादा बेहतर करते हैं। अब चूंकि वो केंद्र की राजनीति में आ गए तो वो उन्होंने अपना को उस हिसाब से ढाल भी लिया। मध्य प्रदेश की राजनीति में उन्होंने बिल्कुल हस्तक्षेप खत्म कर दिया। हालांकि मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री से सलाह लेते रहते हैं। अब उनके पास इतना बड़ा मंत्रालय प्रधानमंत्री मोदी ने दिया है कि ग्रामीण विकास मंत्रालय उनके पास है और उनके पास कृषि मंत्रालय दिया है। दोनों का बजट मिलाकर जितना मध्य प्रदेश का बजट है उतना इन दोनों मंत्रालयों का बजट है। तो इतना बड़ा मंत्रालय उनके पास काम करने के लिए दिया है। संगठन में बड़ी भूमिका उनकी देखी जा रही है। उन्हें तो अगले राष्ट्रीय अध्यक्ष के रूप में भी देखा जा रहा था कि अब दिल्ली ला रहे तो नड्डा जी के बाद शिवराज को बनाएंगे, अध्यक्ष की भी बात चल रही थी।
हाँ, नहीं, यही यही चर्चा तो खट्टर साहब की भी चल रही थी।
और खट्टर साहब के संग समझ आता है, खट्टर साहब प्रचारक रहे। 2014 में उनको पहली बार हरियाणा का चुनाव लड़वाया गया, जब प्रधानमंत्री मोदी दिल्ली आए तो उन्होंने कहा कि खट्टर को लड़ना है और सीधे उन्हें मुख्यमंत्री बना दिया गया। तो खट्टर साहब ने संगठन में वो काम किया, संघ के प्रचारक रहे, मोदी जी के साथ काम किया। तो जो संगठन और सरकार चलाने के लिए जो अनुभव चाहिए वो खट्टर साहब के पास नहीं था, लेकिन खट्टर साहब ने बहुत ईमानदारी से बहुत बेहतर प्रशासन चलाया, इसलिए सरकार वापस आई। और मुझे लग रहा है केंद्र में भी उनके पास बड़े मंत्रालय, खट्टर साहब यहाँ पर भी करेंगे और अब संगठन में जिम्मेदारी निभा रहे हैं, तो मुझे लग रहा है वो और परिपक्व होंगे वो।
जी। अवधेश जी, आपकी राय थोड़ा सा संक्षेप में।
देखिए, शिवराज जी कार्यकर्ताओं से संवाद करने की दृष्टि से भेजा गया है और ये काम वो कर रहे हैं। नेताओं से संवाद क्या होता है कि जो आदमी मन से शांत होता है, जो रिएक्ट नहीं करेगा इन जिन परिस्थितियों में अभी कार्यकर्ता आएंगे, उसमें कोई गाली भी दे रहा हो तो उसको सुन लेना, कोई धक्का मुक्की कर रहा हो उसको बर्दाश्त कर। परिस्थिति देखिए इस समय अनेक राज्यों की, तो वहां जाने का मतलब ऐसा जाए तो शांत मन से सबसे हाथ जोड़ करके, नेताओं के सामने भी विनम्रता से बात करके और पार्टी में जो मतभेद है उसको दूर करते हुए पटरी पर लाए। उसमें इस समय शिवराज जी चौहान जो है एकदम फिट बैठते हैं, जितना हम लोगों ने उनको जाना है। बहुत इधर तो नहीं रहा, लेकिन जब वो युवा मोर्चा के अध्यक्ष थे तो लगभग मुलाकात होती ही थी, तो इस नाते उनकी उपयोगिता है। हालांकि मैं बता दूं, मध्य प्रदेश चुनाव के पहले मध्य प्रदेश भारतीय जनता पार्टी के जितने नेता मिलते थे यहां जिनको चुनाव लड़ने वाला हो, एक ही लाइन बोलते थे, मामा जी रहेंगे तो हम लोग नहीं जीतेंगे। और ये इतना बड़ा अभियान पिछले डेढ़ दो डेढ़ साल पौने दो साल में चला था, जो लोग सोशल मीडिया देख रहे होंगे, यहाँ के नेताओं से मिलना, अब वो चल रहा था। अब मैंने मैं जब जनता से जानकारी लेता था तो वो स्थिति नहीं होती, लेकिन पार्टी में वहां उनकी अलोकप्रियता हो गई थी नेताओं के बीच, जो महत्वाकांक्षी नेता हैं वो हो गई थी। वो क्या था उसका एक अलग कारण है कि इस समय अच्छा हुआ है कि उनके अंदर थोड़ी सी पीड़ा रही होगी कि हाँ हम मुख्यमंत्री पद से, हालांकि लंबे समय तक मुख्यमंत्री पद रहे, मुख्यमंत्री रहे हैं, अगर नई पीढ़ी को सत्ता ट्रांसफर करना है भविष्य की दृष्टि से तो ऐसे कुछ कदम उठाने होंगे। अब उनकी भूमिका है। लेकिन खट्टर जी खट्टर जी पर बहुत सारे सवाल हरियाणा में रहे हैं और इस समय भारतीय जनता पार्टी के लिए सबसे ज्यादा कहीं चैलेंज है तो वो हो गया है पश्चिम बंगाल।
जी
जिस समय वहां कार्यकर, जिस ढंग से कार्यकर्ताओं के विरुद्ध हिंसा हो रही है, लोग घर छोड़ के भागे हुए हैं, वहां कार्यकर्ता और नेता और समर्थक कह रहे हैं कि उसमें उसमें बहुत बड़ा चैलेंज है कि उसको कैसे संभाला जाए।
बिल्कुल ठीक है आप कह रहे हैं, समस्याएं बहुत हैं। अब देखिए चैलेंज तो हर परिस्थिति में होता है, जब जीत जाते हैं तो जीत को बनाए रखने का चैलेंज है, हार जाते हैं तो फिर जीते कैसे, इसका चैलेंज है।
नहीं ना नहीं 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 पश्चिम बंगाल में हिंसक संघर्ष की चुनौती है।
और इसलिए इस वक्त बीजेपी जो कॉस्ट करेक्शन में लगी हुई है, अपने घर की मरम्मत करने में जुटी हुई है, उसमें शिवराज सिंह चौहान और मनोहर लाल खट्टर दोनों को जिम्मेदारियां दी गई हैं।